Hello traders and welcome to the studio members. ACC cement को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। इसके अंदर हमने जो अपनी पोजीशंस ली हुई है one eight double three point five five यहाँ पर अपनी पोजीशंस ली हैं एंड इस वक्त हमारा ट्रेड चल रहा है। एक्चुअल टारगेट्स हमने इसके अंदर अपने लगाए हुए हैं, जहाँ पर हम निकलेंगे वो one eight one zero point three five यहाँ पर हम पूरी तरह से निकलने की कोशिश करेंगे। एक्चुअली थर्टी फाइव रुपीज़ थोड़ा सा बफर दे करके हमने अप साइड की तरफ रखा हुआ है। वन एट वन ज़ीरो हमारा इसका मेन टारगेट रहेगा। क्या रीज़न है, क्यों एसीसी के अंदर लेवल्स हमने कैसे ड्रॉ किए? देखिए बेसिकली डेली टाइम फ्रेम पर ऑलरेडी जो सारी चीज़ें हम बता चुके हैं, आपको एक ये वाली कैंडल देखनी है। यहाँ पर प्राइस का इतना ज़्यादा वो नहीं, सिर्फ Volumes को देखते हुए ही हमने आज के अपने लेवल्स निकाले हैं। Confirm candle trading strategy, confirm candle trading system के अकॉर्डिंग एक्चुअली होता क्या है कि हम लोग Volumes को रीड करते हैं, इसको एनालाइज करते हैं, री एनालाइज करते हैं। दो बार तीन बार एनालिसिस करने के बाद में हम एक पर्टिकुलर डेट के लिए एक कैंडल डिसाइड करते हैं कि हमें किस साइड में ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। प्रॉपरली अगर इसको बोलें टेक्निकल लैंग्वेज में हम तो ट्रेंड आइडेंटिफाई करते हैं। मालूम है अपने एनालिसिस के अकॉर्डिंग आज एसीसी के अंदर एक शॉर्ट सेलिंग होनी चाहिए और अगर शॉर्ट सेलिंग हुई तो जाहिर सी बात है कि डेली टाइम फ्रेम पर एक रेड कैंडल फॉर्म होते हुए हम लोगों को दिख सकती है। क्यों रेड कैंडल क्यों? आप देखिए जहाँ से हम आपको बता रहे हैं वहाँ से आप Volumes को सिर्फ रीड करना शुरू करो। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, एक नॉर्मल वॉल्यूम, यहाँ पर देखिए Volumes के ब्रेकआउट, बार बार Volumes के ब्रेकआउट। एक ग्रीन कैंडल आई, इसके बाद में देखिए फिर से इसके अंदर नेगेटिव Volumes आनी स्टार्ट हो गए। सिर्फ एक ग्रीन कैंडल, वापस देखिए किस तरह से Volumes के ब्रेकआउट हुए यहाँ पर। फिर से एक ग्रीन कैंडल, अगेन देखिए Volumes के ब्रेकआउट, फिर से ग्रीन कैंडल, अगेन Volumes के ब्रेकआउट, फिर से देखिए ग्रीन कैंडल, आज फिर से एक्सपेक्टेशंस के अकॉर्डिंग आज इसके अंदर रेड कैंडल फॉर्म होनी चाहिए। ये तो एक कलर वाइज हम लोग देख रहे हैं। यहाँ पर क्यों, इसके पीछे का रीज़न क्या है? देखिए कुछ कैलकुलेशंस हैं, उन कैलकुलेशंस को फ़िलहाल तो अभी हम नहीं डिस्कस कर सकते हैं। उन कैलकुलेशंस के अकॉर्डिंग जब हम लोग Volumes के लास्ट फॉर्मेट तक पहुँचते हैं तो हमें प्रॉपर कलर वाइज दिख जाता है, या फिर हम यूँ कहें कि उसका ट्रेंड बेसिकली हमें आइडेंटिफाई हो जाता है। हमें इतना कॉन्फिडेंट है, बहुत बड़ा टारगेट हम लेकर के नहीं चल रहे हैं कि हमें अठारह सौ दस या ये वाला जो स्विंग है ये ब्रेक, देखिए अगर ये वाला स्विंग ब्रेक होता है ना तो मूव अट्ठारह सौ दस मतलब पाँच रुपये से वहाँ तक का नीचे हमको मिल सकता है, बहुत मुश्किल नहीं रहेगा एसीसी के लिए। लेकिन हमारा जो अपना टारगेट है, हमारा जो एम है, मेरा स्टॉप लॉस हिट नहीं होना चाहिए। अगर स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ तो कुछ ना कुछ तो लेकर के ही हम बाहर निकलेंगे, ऐसे नहीं निकलेंगे। अभी हमने आज के ट्रेड में Volumes के यूजेस बताए, अभी हम प्राइस पर चलेंगे एंड प्राइस के थ्रू कैसे हम लोग अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस पर पहुंचे हैं। अगर हम लोग फर्स्ट ऑफ नवंबर की कैंडल के लो को जस्ट मार्क कर लेते तो इस कैंडल को ही मार्क क्यों किया है, इन सारी चीज़ों के ऊपर अभी हम डिस्कस करेंगे। सो आगे की तरफ बढ़ते हैं, उसके पहले प्रॉफिट्स वगैरह देख लेते हैं क्या है। देखिए फाइव सेवेंटी सिक्स 576 क्वांटिटी के साथ में आज का ट्रेड हमने अपना एग्जीक्यूट किया है। एंट्री जो हमने इसके अंदर ली है one eight double three point five five पर अपनी एंट्री ली हुई है। प्रॉफिट्स आपके सामने है। सो वेट करेंगे हम, ऐसा नहीं है कि पहले ही निकल जाएं या स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ उससे पहले निकल जाएं, या फिर टारगेट्स नहीं मिले हैं और उससे पहले हम एग्जिट। तो ना तो टारगेट मिलने से पहले और ना ही स्टॉप लॉस हिट होने से पहले हम पहले नहीं निकलेंगे। या तो हमें हमारा स्टॉप लॉस चाहिए या तो हमें हमारा टारगेट चाहिए। हम अपने स्टॉप लॉस को हाथ भी नहीं लगाएंगे, जहां हमारा स्टॉप लॉस फिक्स है हम वहीं पर इसको होल्ड करके रखेंगे। तो यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस जो लगाया हुआ है one eight three eight point seventy five rupees पर अपना स्टॉप लॉस लगा हुआ है एंड फाइव सेवेंटी सिक्स क्वान्टिटी के साथ में ट्रेड एग्जीक्यूट है। पूरी जो क्वान्टिटीज हमको मिली one eight double three point double five, यहाँ पर हमें अपनी क्वान्टिटीज मिली हैं पूरी तरह से। इसको आप सिर्फ ऐसे ही नहीं है कि आप स्टॉक्स में या फिर एसीसी में, आप किसी भी सेगमेंट में काम करो या किसी भी स्टॉक में काम करो, कहीं पर भी इन सिस्टम्स को यूज़ करो। Basically this is called price action. बहुत ईजिली है, बस समझने भर की देर होती है। अगर ये चीज़ एक बार आपको समझ में आ गई, आपने कैंडल्स को रिलेट करना शुरू कर दिया, एक दूसरे से जुड़ना स्टार्ट कर दिया, उन्हें पढ़ना शुरू कर दिया, तो इतना काम आपका आसान हो जाता है कि फिर आप इतना ज़रूर आपके अंदर कॉन्फिडेंट आ जाएगा कि एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद में अपने टारगेट ना मिलने तक कॉन्फिडेंस के साथ आप बैठे रहोगे। सारी मार्किंग्स को हम यहाँ से रिमूव कर दें। अब जैसे जैसे हम बोलते जाएंगे वैसे वैसे बस आप कैंडल्स को देखना है। जैसे कि एक ये बड़ी सी कैंडल है हमारी फर्स्ट ऑफ नवंबर की कैंडल, फर्स्ट नवंबर की कैंडल हमारी मास्टर कैंडल, इसके अकॉर्डिंग ही हम लोग आगे की रीडिंग्स, ये कैंडल क्यों इंपॉर्टेंट है, इस कैंडल के अकॉर्डिंग ही हम आगे की रीडिंग्स अपनी करेंगे। इस कैंडल के अंदर हाई को मार्केट ने पूरी तरह से रिजेक्ट किया है, प्राइस ने हाई को ब्रेक नहीं किया, ऊपर की दिशा में मार्केट गई ही नहीं। यहाँ पर देखिए एक पॉजिटिव वॉल्यूम आई, कम वॉल्यूम है और एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई। अब यहाँ से देखिए क्या हुआ, इस ग्रीन वाली कैंडल के हाई को भी जब आप मार्क कर लोगे तो देखोगे कि प्राइस इस ग्रीन वाली कैंडल के हाई से रेजिस्टेंस ले रहा है, इसको नीचे की तरफ ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है और हाई के ऊपर इसने क्लोजिंग भी नहीं की। एंड जस्ट अगर ग्रीन वाली कैंडल का हाई हमारा एक रेजिस्टेंस है तो क्या लो को हम सपोर्ट मान सकते हैं? प्राइस ने क्या किया, Volumes के साथ में, वॉल्यूम के साथ में हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल के लो के नीचे प्रॉपर एक क्लोजिंग। फिर से देखिए ग्रीन वॉल्यूम आई, फिर से ग्रीन वॉल्यूम आई, लेकिन कोई भी स्ट्रेंथ हमें नज़र नहीं आ रही। यहाँ पर तो बहुत ही कम वॉल्यूम है, तो किसी तरह की कोई स्ट्रेंथ यहाँ पर नज़र नहीं आ रही जिसको कि हम लोग बहुत एक पॉजिटिव वे में ले जाएं। और मार्केट ने देखिए क्या किया ना, एक लो, अगेन देखिए ये वाला लो ब्रेक हो गया, ये वाला हाई मेरा इंपॉर्टेंट है। इस हाई के ऊपर अगर मार्केट निकलती है, अगर इस वाले हाई के ऊपर मार्केट निकली तो इसे एज अ पॉजिटिव वे में हम लोग देखेंगे। अदरवाइज फिर देखिए प्राइस ने क्या किया, यहाँ पर एक हाई लगाया और फिर से देखिए क्या हुआ, यहाँ पर इसने क्लोजिंग कर दी कल के सेशन में, कल से पहले वाले सेशन में यहाँ पर आकर किसने क्लोजिंग की। फिर से इसको बहुत अच्छी तरह से समझ, प्राइस क्या कर रहा है, अपने हाइज को प्रोटेक्ट कर रहा है, लोज को ब्रेक कर रहा है कॉन्टिन्यूअसली। एंड इस एक जगह पर जो हमने कैंडल्स के लो आपके लिए मार्क किए हुए हैं, फर्स्ट सपोर्ट, सेकंड सपोर्ट, इसके नीचे मार्केट ने क्लोजिंग कर दी। वापस से देखिए प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया है, ये अप साइड की तरफ गया ना। अब हाई कौन सी कैंडल ने लगाया है यहाँ पर, सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर की कैंडल ने एक हाई लगाया लो कौन सी कैंडल ने लगाया है, इस वाले स्विंग के अकॉर्डिंग हम देख रहे हैं तो थर्टीन ऑफ नवंबर की कैंडल ने लो लगाया। अगर इस वाले स्विंग को हम एक सपोर्ट मानते हैं तो क्या इस वाले हाई को एक रेजिस्टेंस हम लोग मान सकते हैं? क्यों क्यों रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट हम मान सकते हैं? क्योंकि यहाँ पर देखिए एक लो लगा और ये लो ब्रेक नहीं हुआ, प्राइस ने हाई हाई का मूवमेंट दिखा दिया, हाई के ऊपर निकल गया। और वापस से देखिए क्या हुआ ना, प्राइस ने इस वाली कैंडल के हाई को ब्रेक किया, यहाँ पर एक नया हाई लगा। अब इस वाली कैंडल के हाई के ऊपर मार्केट निकली तो यहाँ पर क्या हुआ ना, पर्टिकुलर जिस कैंडल ने हाई लगाया था इसका लो ब्रेक हो गया और प्राइस हमारा अभी नीचे की दिशा में है। समझ पा रहे ना? अब एक पॉइंट यहाँ पर आपको ध्यान देने वाला है, जो भी कैंडल आपका स्विंग लो लगाती, यहाँ पर आई मार्केट, अब इसने स्विंग लो लगाया, स्विंग लो लगा है कब पता चलेगा, जब मार्केट इस वाली कैंडल के ऊपर में जाकर के एक क्लोजिंग कर देती है। ये हाफ स्विंग बोला जाता है। हाफ स्विंग लगने के बाद में एक कंफर्मेशन मिलता है जिसके अकॉर्डिंग हम प्रॉपर इस वाली कैंडल के हाई को जब हम रेजिस्टेंस डिक्लेयर कर देते हैं तो इसका लो एक सपोर्ट बन जाता है, प्रॉपर एक स्विंग नहीं बनता है, ये एक हाफ स्विंग बनता है। और यहाँ पर भी देखिए हाफ स्विंग नहीं, एक प्रॉपर कंफर्मेशंस मिले हैं। जैसे कि यहाँ पर इसने एक स्विंग लगाया, स्विंग लगा देने के बाद में प्राइस ने इसके ऊपर एक क्लोजिंग की है। यहाँ देखिए ग्रीन वाली कैंडल ने एक क्लोजिंग कर दी, प्राइस ने हाई ब्रेक किया बट क्लोजिंग इसने की और इस वाली कैंडल ने कंफर्मेशन दे दी। तो क्या हुआ ना, इस कैंडल का जो हमारा लो है थर्टीन ऑफ नवंबर की कैंडल का लो एक बन गया सपोर्ट और हाई बन गया एक स्विंग एरिया। सेम चीज़ यहाँ पर हुई है कि यहाँ पर एक स्विंग लगा, स्विंग लगने के बाद में मार्केट ने डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग कर दी और यहाँ पर एक लास्ट स्विंग के कंफर्मेशंस मिल गए। तो प्रॉपर हमारी जो कैंडल इंपॉर्टेंट हो जाती है कौन सी कैंडल्स के बाद में, हमारी second of November and first of November की कैंडल के बाद में हमारी जो कैंडल्स इंपॉर्टेंट हो रही हैं वो है thirteen of November and seventeen of November की कैंडल। सेवनटीन ऑफ नवंबर की कैंडल का हाई एक स्विंग हाई है, एक स्विंग एरिया है। थर्टीन ऑफ नवंबर की कैंडल का लो एक सपोर्ट बन रहा है। अब यहाँ से हम इन लाइंस को रिमूव कर दें। मे बी चांस है कि अगर ये आपको कंफ्यूज कि यहाँ स्विंग वगैरह हो गया, ये हाई है, ये कैंडल का लो वगैरह है, तो मे बहुत बहुत ज़्यादा चांस है कि आपको ये कंफ्यूज कर रहा हो। समझने की कोशिश करोगे तो समझ में आ जाएगा, अरे ये तो मेरे समझ में नहीं आएगा, ये सब क्या है, swing high swing low volume वगैरह ये सब क्या पढ़ रहे हैं, हम तो इंडिकेटर लगा करके बहुत अच्छा काम कर लेंगे। कुछ काम नहीं करता। अभी आओगे अगर जिस तरह से हम कह रहे हैं कि प्राइस एक्शंस पर कोशिश करो, प्राइस एक्शंस पर शिफ्ट हो, प्राइस एक्शंस को प्रैक्टिस करो, इसको मास्टर करो, कैंडल्स को पढ़ो, Volumes को पढ़ो, इसके बारे में और जितना हो सके ना सीखने की कोशिश करो और डीप में सीखने की कोशिश करो। वरना इंडिकेटर्स पर आप आज अगर काम कर रहे हो ना, हो सकता है दो दिन तीन दिन करते रहो, लेकिन कल को आप आओगे वापस से प्राइस एक्शन पर ही, क्योंकि मार्केट में कोई इंडिकेटर काम करता ही नहीं है। चाहे आप तीन लाख का इंडिकेटर ले लो, चाहे पाँच लाख का इंडिकेटर ले लो। आजकल तो चल रहा है ना, कोई गुरुजी है तो वो उनका इंडिकेटर जो उन्होंने बनाया वो नीचे से बता देता है उड़ा दो, वो प्राइस ऊपर गया तो वो नीचे गया तो फेंक दो, गिरा दो।
है ना, कुछ इंडिकेटर बनाया हुआ है, आप चाहे जितना उड़ा दो चाहे जितना फेंक दो, मार्केट नीचे चली गई है तो वहाँ फेंक दो लिख करके आ जाए। आपको ऐसा लग रहा है कि इंडिकेटर बहुत एडवांस है तो आप एक बार ट्राई करो। वैसे ही काफ़ी लोग तो लेते ही हैं क्योंकि मेहनत नहीं करके पैसा कमाने वालों की तादाद बहुत ज़्यादा है, तो वो सभी लोग जाएंगे और वो इंडिकेटर्स वगैरह ख़रीदेंगे। तो आपकी नज़र में कोई कोई भी अगर ऐसा आता है ना तो पूछना कि वो इंडिकेटर कितना काम किया या कितना अच्छा अच्छी तरह से काम करता है। मोरल ऑफ द स्टोरी, आप चाहे जितना भी महंगा इंडिकेटर ले लो, थोड़े दिन के लिए अच्छा रहेगा वो, जब आपको लगेगा कि नहीं, मोरल ऑफ द स्टोरी आपको बस कुछ समय के लिए वो मज़ा दे देगा, लेकिन जब लॉस होना शुरू होगा ना तो आपका बैंक अकाउंट में उतना पैसा नहीं होगा जितना पैसा वो इंडिकेटर आपसे लेकर के चला जाएगा, माइनस में कर देगा। मोरल ऑफ द स्टोरी, कोई भी इंडिकेटर आपको प्रॉफिट दे ही नहीं सकता। प्रॉफिटेबल अगर बनना है आपको तो सिर्फ और सिर्फ price action ही एक ज़रिया है जहाँ से धीरे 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 धीरे, अचानक से नहीं, धीरे धीरे आपकी गाड़ी अप साइड की तरफ। समझो जो चीज़ें हम बताने की कोशिश कर रहे हैं ना, इसको समझो। यहाँ पर देखिए एक स्विंग लगा ना, ये ग्रीन वाली कैंडल और ये रेड वाली कैंडल। इस रेड वाली कैंडल का हाई हमारे लिए बन गया एक रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस प्रोटेक्टेड। इस ग्रीन वाली कैंडल का हाई लग गया एक रेजिस्टेंस, रेड वाली कैंडल का हाई एक रेजिस्टेंस। यहाँ पर देखिए एक नया स्विंग लगा, एक रेजिस्टेंस। मार्केट क्या कर रही है, आपके रेजिस्टेंस को नीचे की तरफ ब्रेक कर रही है बार बार। सबसे लेटेस्ट स्विंग कौन सा जो कि अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है, वो ये वाला स्विंग है। अब इस वाले स्विंग के नीचे हम पाँच रुपये का जस्ट अपना टारगेट रख करके चल रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा चांस है कि अगर ये वाला स्विंग नीचे की तरफ टूटा ना तो हमें एक अच्छा टारगेट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से देखिए मार्केट ने क्या किया, एक कंफर्मेशन दिया और इस एक जगह से आज इसके अंदर एक रेड कैंडल फॉर्म होनी है। क्यों? क्योंकि प्राइस अपने रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट कर रहा है। यहाँ पर अप साइड की तरफ ओपनिंग तो हुई है बट प्राइस नीचे गिर गया। फिर यहाँ पर देखिए ऊपर की तरफ क्लोजिंग हुई है, प्राइस ने हाई की तरफ जाने की कोशिश की लेकिन प्राइस सीधे नीचे की तरफ ही क्लोज हो गया यहाँ पर। और आज देखिए क्या हुआ ना, दोनों दिन के प्रीवियस टू डेज के लो पूरी तरह से ब्रेक हो। क्लोजिंग ये हर बार हमारी सेवनटीन ऑफ नवंबर की कैंडल के नीचे ही कर रहा है। इसी कॉन्फिडेंस में हमने आज का ट्रेड एग्जीक्यूट किया था कि आज की भी जो क्लोजिंग होगी वो price action और वॉल्यूम रेटिंग के अकॉर्डिंग सेवनटीन ऑफ नवंबर के नीचे ही मार्केट क्लोज मारेगी। और अगर हमारा दिन अच्छा रहा तो ये वाला स्विंग बहुत ज़्यादा चांस है कि ये वाला स्विंग अगर टूटा तो पाँच रुपये का मूवमेंट हमें और नीचे की तरफ मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखते हैं क्या एग्जैक्ट रेजिस्टेंस से मार्केट नीचे की तरफ आ रही है और ये अपना सपोर्ट सपोर्ट ब्रेक हुआ, पाँच रुपये का मूवमेंट और आपको नीचे की तरफ देखने को मिल जाएगा।
यहाँ चल रहा है।
और जैसे ही प्राइस हमारा थोड़ा सा नीचे की तरफ निकला, हम यहाँ से अपने प्रॉफिट्स बुक करके बाहर निकल जाएंगे। लोअर टाइम फ्रेम पर हमें जो अपने कंफर्मेशंस मिले हैं इस वाली कैंडल के अंदर, यहाँ से हमने अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट किए एंड जो स्विंग लगा था जस्ट स्विंग पर हमने अपने स्टॉप लॉसेस लगा दिए। ये अपना आज का, इसको हम अठारह सौ दस कर देंगे। ये ये हमारा आज का अपना एंट्री, स्टॉप लॉस और ये टारगेट एरिया एंड 1850 का लेवल ब्रेक करके 1810 तक मार्केट को आना चाहिए एंड यही हमारा आज का अपना प्रॉपर टारगेट एरिया है।
लगा दिए। एक
तो <laughs> प्रॉफिट्स तो अभी इंक्रीज हुए ही होंगे, तो देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए प्रॉफिट्स भी इंक्रीज हो रहे हैं, अठारह सौ चौदह रुपये पैंसठ पैसे का प्राइस चल रहा है, फाइव सेवेंटी सिक्स क्वान्टिटीज़ है एंड वेट करते हैं, जैसे ही हम लोग यहाँ पर अपने टारगेट्स बुक करते हैं आपको इन्फॉर्म करते हैं। प्राइस देखिए कितनी स्पीड से अपसाइड की तरफ चला गया। सिर्फ एसीसी ही नहीं, आप निफ्टी देखोगे तो निफ्टी के अंदर भी मूवमेंट अपसाइड की तरफ देखिए, यहाँ से तीन चार कैंडल बनी है, इसने पूरे दिन जो मार्केट गिरी है सारा का सारा रिकवरी इसके अंदर हो गई। सेम इफेक्ट इसका एसीसी पर भी गिरा है, आठ सौ दस, अठारह सौ दस पर यहाँ पर अपना एग्जिट पॉइंट था, सारी क्वान्टिटीज तो फिलहाल हमने यहाँ पर निकाल दी एंड मार्केट भी अपसाइड की तरफ है। ये होता है एक सही टारगेट आइडेंटिफिकेशन। अब अगर हम यहाँ से एग्जिट नहीं करते और वेट करते कि प्राइस और नीचे, हालांकि बहुत बार ऐसा हुआ है, लेकिन उस कंडीशन में भी हमें ये पता रहता है कि हमें निकलना कहाँ पर है। ये अलग बात है कि भाई अठारह सौ दस पर निकल, हमें पता है इस जगह पर हमें एग्जिट दिखानी है अपनी, इस जगह पर हमें मार्केट से बाहर की तरफ निकलना है। मार्केट यहाँ पर नहीं आई और ऊपर की तरफ चली गई तो ये दूसरी चीज़ हो गई, या फिर नीचे की तरफ चली गई तो हमें जो अठारह सौ दस पर जो प्रॉफिट होना था वही देखिए जो सेम कंडीशन यहाँ पर बनी थी, यहाँ से और अगर नीचे की तरफ जाती तो हमें प्रॉफिट और ज़्यादा बन जाता। लेकिन एक सही टारगेट आइडेंटिफिकेशन का ये सबसे बड़ा बेनिफिट होगा कि आपको एग्जिट करनी कहाँ पर, एक्चुअली कहाँ पर एग्जिट करनी है पता होगा, और अगर मार्केट आपको चांस देगी तो आप वहाँ से एग्जिट कर दोगे, जैसे कि आज हुआ। हमें मालूम है कि अठारह सौ दस आज का ये सपोर्ट एरिया है, हालांकि सात रुपये मार्केट छः रुपये कुछ पैसे प्राइस आपका नीचे की तरफ गया है, लेकिन फिर भी जो अठारह सौ दस रुपये का हमारा टारगेट था मार्केट पूरा का पूरा दिया और करीब बारह साढ़े बारह हज़ार रुपये का, तेरह हज़ार रुपये के आसपास का कुछ का प्रॉफिट यहाँ पर हमने बुक किया। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, ये काफ़ी टाइम ले लेता है रिफ्रेश होने में, कभी कभी शायद नेटवर्क का कुछ इशू रहता होगा। Okay, so thirteen thousand five hundred के अराउंड का प्रॉफिट विच इज़ इनफ। एक तरह से देखा जाए तो आज की मार्केट में लास्ट टाइम में जो अपसाइड का मूव है ना, जिन्होंने भी ऑप्शन ट्रेड किए होंगे बहुत सारा लॉस उन्हें देखना पड़ा होगा, या फिर सही टारगेट जो लेकर के निकल गए वो तो प्रॉफिट में ही निकले होंगे। फिलहाल हमें ऑप्शन वगैरह से मतलब नहीं है, सिंपल सा एसीसी का ट्रेड है। कल हम कोशिश करेंगे कि फार्मा सेक्टर को ट्रेड करें, क्योंकि फार्मा सेक्टर मेरे अकॉर्डिंग एक अच्छी अपॉर्चुनिटी कल देखने को मिल सकती है। बहुत सारे स्टॉक्स हैं जैसे सन फार्मा और सिप्ला, डॉक्टर रेड्डी, डिविस लैब, इनको इन चार स्टॉक्स को हम देखेंगे। आज की पोजीशन बुक हम ओपन कर लेते हैं। देखिए फाइव सेवेंटी सिक्स क्वांटिटी के साथ ओवरऑल हमने ट्रेड किया था। लास्ट में अठारह सौ दस जो अपना मेन टारगेट था वहाँ पर फिर हम लोगों ने एग्जिट कर ली थी, सारी क्वांटिटीज वहाँ पर निकाल दी थी। एग्जिट कर देने के बाद में मार्केट ने बहुत अच्छा मूव ऊपर की तरफ दिखाया था, तो किस्मत अच्छी थी कि टाइम से पहले ही निकल गए। ठीक है, सो अब आगे चल करके आगे के सेशन में हम आप लोगों को उन कैंडलस्टिक के बारे में बताएंगे जिसका कि अभी हम जिक्र कर रहे थे। सो थैंक्स एंड स्टार्ट। ये कुछ इंपॉर्टेंट कैंडलस्टिक पैटर्न के ऊपर हम लोग डिस्कशन करेंगे आज के सेशन में। लोअर टाइम फ्रेम का मतलब फाइव मिनट्स टाइम फ्रेम। ऊपर में हमने तीन कैंडल्स फॉर्म की हैं, तीन कैंडल्स बनाई हैं। ये तीनों ही कैंडल्स हम लोअर टाइम फ्रेम पर देखेंगे, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। ये मदर कैंडल फॉर्मेट है। अभी जिस तरह से हम बताएंगे वैसे मदर कैंडल्स को हम लोग देखेंगे। बाकी ये तीन जो फॉर्मेट्स हमने बनाए, ये तीन के तीनों हम लोग डेली टाइम फ्रेम पर देखेंगे। यूज़ करने के क्या तरीके होते हैं उसके ऊपर जितना हो सकता है उतना डिस्कस करेंगे। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिसको कि हम चाहें भी तो पब्लिक प्लेटफॉर्म पर ऐसे खुलकर डिस्कस नहीं कर सकते, Volumes के कुछ कंफर्मेशंस होते हैं, प्राइजेस के कुछ कंफर्मेशंस होते हैं। जैसे कि फर्स्ट कैंडल है, आपने देखा होगा कि एक ट्रेडिशनल मदर कैंडल होती है। ट्रेडिशनल द सेंस कि जो हम लोगों को सिखाई जाती है वो शुरुआत से वही सिखाई जाती है, ये सिखाई जाती रहेगी। लाइक ये ट्रेडिशनल मदर कैंडल कि हम लोग इस तरह की जो दो कैंडल फॉर्म होती हैं इन्हें हम लोग मदर कैंडल बोलते हैं। कि फर्स्ट कैंडल बन जाने के बाद में कोई एक छोटी सी कैंडल फॉर्म हो रही है तो हम लोग इसको मदर कैंडल मान लेते हैं। लेकिन यहाँ पर देखिए ये फर्स्ट कैंडल हम इसको मदर कैंडल बोलते हैं, इसमें कुछ एलिमेंट्स और ऐड किए जाते हैं जिससे कि इनकी एक्यूरेसीज और इंक्रीज हो जाए। जैसे कि सबसे पहला जो एलिमेंट है वो है हमारा Volumes का। Volumes के बाद में जो कैंडल्स भी होती हैं, कई बार ऐसा होता है कि प्राइस आपका एक छोटी सी कैंडल फॉर्म करे बट डाउन साइड की तरफ एक विक बना दे। मेरे अकॉर्डिंग हम इस कैंडल को भी एक मदर कैंडल ही बोलते हैं। और यहाँ पर देखिए दो कैंडल्स हमने आप लोगों के लिए फॉर्म की हैं। फर्स्ट एक रिजेक्शन स्टेप कैंडल होती है कि जो सेकंड स्टेप होता है कैंडल का, सेकंड कैंडल एक रिजेक्शन कैंडल बनती है विच इज़ दिस वन. ये कुछ इस तरह की दिखती है। यहाँ के बाद में तो ये यहाँ पर चार कैंडल्स हमने क्यों फॉर्म की हैं, देखिए दो तरह की चीज़ें होती हैं। एक तो कि फर्स्ट कैंडल आपकी बड़ी बने और सेकंड कैंडल, मदर कैंडल की हम बात कर रहे हैं, फर्स्ट कैंडल आपकी बड़ी बन जाए और सेकंड कैंडल हमारी छोटी फॉर्म हो और वो डाउन साइड की तरफ बना करके ऊपर की तरफ आ जाए, वापस से प्राइस अगर नीचे की तरफ निकल गया ना तब ये मदर कैंडल नहीं है। सेकंड कैंडल में विक बना देने के बाद में कंपलसरी है कि मार्केट वापस से अपनी फर्स्ट वाली कैंडल की रेंज के अंदर जाए, अब हम इसको मदर कैंडल बोलते हैं। अब अगर सेकंड वाली कैंडल में विक बनी और प्राइस हमारा अंदर की दिशा में नहीं गया, ये बाहर की तरफ ही घूम करके आ गया, थर्ड वाली जो कैंडल होती है वो रेंज के बाहर की तरफ क्लोजिंग कर दे, तब ये मदर कैंडल नहीं रहे, हम लोग इसको रिजेक्शन स्टेप कैंडल के अंदर डाल देते हैं। ये फिर इसको ट्रेड करने के तरीके दूसरे होते हैं। मदर कैंडल पर क्या होता है, हाई पर स्टॉप लॉसेस के कंफर्मेशंस लेने के बाद हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं स्टॉप लॉस और एंट्री के लिए। यहाँ पर एक चीज़ आपको क्लियर हुई, मदर कैंडल में हमने क्या बताया आपको कि फर्स्ट कैंडल बड़ी बन जाए, सेकंड कैंडल हमारी ज़रूरी नहीं है कि फर्स्ट कैंडल की बॉडी के अंदर ही रहे, अगर वो विक बना करके नीचे की तरफ भी निकल करके आती है बट थर्ड कैंडल हमारी रेंज के अंदर री एंटर कर जाती है, तो ये भी एक तरह की मदर कैंडल ही होती है, क्योंकि प्राइस अपनी रेंज को छोड़ नहीं पा रहा है और ये उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडल होती है जैसा कि अभी हमने बताया जो आपकी ट्रेडिशनल मदर कैंडल है। ओके, इसको और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देती है हमारे Volumes के फॉर्मेट्स। Volumes में क्या होता है कि फर्स्ट वाली कैंडल की वॉल्यूम तो कम होती है बट इसके बाद में प्राइस ऐसे फॉर्म करता है, कैंडल्स को इस तरह से फॉर्म करेगा कि फर्स्ट वाली कैंडल के बाहर कोई भी कैंडल क्लोज नहीं होगी, फर्स्ट वाली कैंडल के अंदर की तरफ क्लोजिंग कर दी, जैसे कि एक बड़ी कैंडल बन गई, इसके बाद में एक छोटी सी कैंडल फॉर्म हुई। यहाँ पर क्या है ना देखिए थर्ड कैंडल बनी बट इसने विक बना दी और विक बना देने के बाद मार्केट वापस से देखिए अपनी रेंज के अंदर री एंटर कर गई। री एंटर कर जाने के बाद में जब तक मार्केट प्रॉपर एक क्लोजिंग बाहर की दिशा में ना दिखा दे और अंदर की दिशा में इसके अंदर Volumes के ब्रेकआउट होते रहें, हम लोग Volumes के कंफर्मेशंस के साथ ऐसा मानते हैं कि प्राइस की ये जो फॉर्मेट बनता है इस तरह के फॉर्मेशंस में हम लोग और भी ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ काम करते हैं और ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फॉर्मेट होता है।
समझ पा रहे हैं आप कि एक कैंडल बनी, इसके बाद में दो या तीन कैंडल्स बन रही हैं। फर्स्ट वाली कैंडल की वॉल्यूम तो नॉर्मल है, बट इसके बाद में मार्केट हमारी रेंज को ब्रेक नहीं कर पा रही है, ये हमारी रेंज को ब्रेक नहीं कर पा रही है, बट इसके अंदर Volumes के लगातार ब्रेकआउट, लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं। Volumes के ब्रेकआउट क्या होते हैं, प्रीवियस कई सारी वीडियोस में हमने आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से क्लियर किया हुआ है। तो यहाँ पर Volumes के ब्रेकआउट हो रहे हैं, बट प्राइस अपनी रेंजेस को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। This is called mother candle. हम इसको मदर कैंडल नहीं, हम इसको और एडवांस मदर कैंडल बोलते हैं। डेली टाइम फ्रेम पर, क्योंकि ये जो हमने फॉर्मेट आपको बताया तो लोअर टाइम फ्रेम पर यूज़ होता है। डेली फॉर्मेट पर, डेली टाइम फ्रेम पर यूज़ करने के इसके मेथड्स दूसरे होते हैं, और अगर डेली टाइम फ्रेम पर हमको उस मेथड्स के अकॉर्डिंग अपने फॉर्मेशंस देखे, हमारे पॉइंट ऑफ एक्शंस देखे ना, ये इतना एक्यूरेट काम करता है कि यहाँ से हम लोग दो तीन चार पाँच जितनी भी मार्केट, जितनी भी बार मार्केट आएगी ना, उतने ट्रेड हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं। आज का भी जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया ना, उसमें भी देखिए कि प्राइस हमारी कैंडल के अंदर ही ट्रेड कर रहा है, मेरी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। कल की जो उसकी क्लोजिंग थी ना, वो हमारी रेंज के अंदर थी, और आज मार्केट ने रेंज के अंदर ही ओपनिंग कर देने के बाद में डाउन साइड की तरफ उसकी क्लोजिंग की है, वो भी मदर कैंडल फॉर्मेट है। सेकंड कैंडल क्या होती है, रिजेक्शन स्टेप कैंडल। इसमें देखिए एक कैंडल होती है रिजेक्शन कैंडल, सारी कैंडल्स आपस में जुड़ी हुई है। एक कैंडल होती है रिजेक्शन कैंडल। अब रिजेक्शन कैंडल का यूज़ आपने जो देखा होगा कि एक पिन बार बन गई या किसी भी तरह का कोई एक रिजेक्शन फॉर्म हो गया तो हम लोग उसको रिजेक्शन बोल देते हैं। एक्चुअली ये रिजेक्शन कैंडल भी यूज़ कहाँ पर होगी, इसका अपना एक प्लेस होता है, अपनी एक फिक्स पॉइंट होता है, की पॉइंट पर ही हम लोग इस रिजेक्शन कैंडल का यूज़ करते हैं। देखिए यहाँ पर हम लोग एक बड़ी सी कैंडल देखते हैं कि मार्केट ने एक बड़ी सी कैंडल फॉर्म की फाइव मिनट के टाइम, एक इस तरह की कैंडल बनी। इसके बाद में क्या हुआ कि मार्केट ने या तो ऊपर या तो फिर नीचे की तरफ एक मूवमेंट दिखाने की कोशिश की। प्राइस हम मान करके चलते हैं कि हमारा ये नीचे की तरफ आया, लेकिन क्लोज नहीं कर पाया, प्राइस हमारा वापस मेरी रेंज के अंदर ही चला गया, अंदर की दिशा में चला गया और इसने एक पिन बार बना दी। यहाँ पर वॉल्यूम का भी रोल प्ले होता है। अब इस जगह पर एक पिन बार फॉर्म कर देने के बाद में प्राइस हमारी रेंज के अंदर री एंटर हो गया। अब देखिए हुआ क्या, इसके पीछे की साइकोलॉजी को समझिए। प्राइस बहुत आराम से अपनी प्रीवियस कैंडल के लो को ब्रेक करके नीचे की तरफ जा रहा था, बट यहाँ पर बायर्स और बायर्स ने प्राइस को अप साइड की तरफ धकेल दिया। सेलर को सबसे पहले सिर्फ एक कैंडल से मतलब था, ये वाली कैंडल से, बट जहाँ एक कैंडल से मतलब था वहीं अब दो कैंडल। आप देख लेना जब भी मार्केट इस तरह के फॉर्मेट्स फॉर्म करती है, यहाँ से डाउन साइड की तरफ निकलने में इसको और प्रॉब्लम होती है। जब इस तरह के फॉर्मेट्स फॉर्म हो जाते हैं तो मार्केट को अपनी फर्स्ट वाली कैंडल का लो ब्रेक करने में और परेशानी होती है और प्रॉब्लम्स होती हैं। तो जहाँ एक कैंडल थी वहीं अब दो कैंडल्स हो गए, बहुत सारी क्वांटिटीज़ यहाँ पर बढ़ गई, कईयों के स्टॉप लॉस लगे होंगे, कईयों की एंट्रीज लगी होंगी। तो वापस से प्राइस हमारे लेवल को ब्रेक करने की कोशिश करती है तो यहाँ पर बहुत सारे हर्डल्स मिलते हैं इनको। कुल मिलाकर के प्राइस इतनी जल्दी फर्स्ट वाली कैंडल के लो को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। कोई भी एक ऐसी कैंडल जिसकी कि लो या फिर हाई को ब्रेक करने में प्राइस को परेशानी होती है, वही आगे चल कर के आपका सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस फॉर्म होता है। सपोर्ट बन गया, रेजिस्टेंस बन गया तो वो तो बन गया, बन जाने के बाद में बहुत आराम से दिख जाएगा। ये कुछ ऐसे फॉर्मेट्स होते हैं कि जो बन जाते हैं, फिर हमें आगे के लिए पता चलता है कि ये बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटीज़ हैं कि आगे चल कर के यही एरिया मेरा सपोर्ट बनेगा। इसके लिए आप इस वाली फॉर्मेशन का यूज़ कर सकते हैं। हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए एक कैंडल हमने ये वाली फॉर्म, इसको आप देखोगे प्रॉपर पॉइंट ऑफ एक्शन पर। इस कैंडल की खूबी हम आपको बताते हैं, देखने का देखो आपको नजरिया मिलेगा। जब भी प्राइस आपका सपोर्ट पर, सपोर्ट पर होने के बाद में एक रिजेक्शन आपको अप साइड की तरफ मिले, रिजेक्शन आपको अप साइड की तरफ मिले, बट कैंडल का जो कलर होना चाहिए, यहाँ पर हम कलर ले लेते हैं। पिन बार अगर आपको सपोर्ट पर रेड कलर की दिखती, जो कलर आप लोग यूज़ करते हो, यहाँ पर देखिए जैसे कि रेड कलर की कैंडल मिली, सपोर्ट पर रेड कलर की कैंडल मिली, मतलब इसका मतलब क्या होता है कि एक सपोर्ट जोन था, मार्केट उसको नीचे की तरफ ब्रेक करने की कोशिश कर रही थी ऐसे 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 करके, और वापस देखिए क्या हुआ ना, प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया। ये कैंडल ग्रीन नहीं बनी, बट मार्केट ने हमारे लेवल के ऊपर में जाकर के क्लोजिंग कर दी और ये रही अभी रेड कैंडल ही। जब तक इसके ऊपर कंफर्मेशन नहीं मिलते आपको ऊपर की तरफ जाने के, मार्केट देख लेना आपकी नीचे की तरफ ही गिरेगी। लेकिन सपोर्ट पर अगर यही पिन बार आपको दिख जाए और इसके ऊपर में आपको कंफर्मेशन जैसे ही मिले एंट्री लेने के, आप यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। समझ में आया हमने क्या कहा कि एक सपोर्ट एरिया बना, यहाँ से एक पिन बार बनी, अब इस पिन बार के हाई के ऊपर हम लोग अपनी एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेंगे। ये याद रखना, पिन बार किसी भी तरह का एंट्री का कंफर्मेशन नहीं है। ज़्यादातर बार आप देखते होंगे कि पिन बार बन गई, आपने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, ये एंट्री का कंफर्मेशन नहीं है। कंफर्मेशन से पहले के सिम्टम्स होते हैं कि हाँ अब हम लोग जा सकते हैं एंट्री के लिए, बट ये एंट्री का कंफर्मेशन नहीं है। कभी भी जो पिन बार को यूज़ करना, नेकेडली पिन बार को यूज़ नहीं किया जाता, और इसका अपना एक फिक्स जगह होती है, फिक्स पॉइंट होता है, वहीं पर हम लोग इसका यूज। इस जगह पर अगर एक ग्रीन कैंडल बनी और green candle sorry red candle बनी, रेड कैंडल के ऊपर में आपको एंट्रीज के कंफर्मेशंस मिले तो ही हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। और इन दोनों में ही फर्स्ट और सेकंड, ये जो दो चैप्टर्स हमने बताया ना, दोनों में ही Volumes के रोल प्ले होते हैं। Volumes बेसिकली क्या करती हैं, आपके किसी भी फॉर्मेशन को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना देती हैं। अब बारी आती है डेली टाइम फ्रेम के कुछ लेवल। डेली टाइम फ्रेम की देखिए, ये जो छः कैंडल स्टिक हम आपको बता रहे हैं ना, ये शुरुआती लेवल पर अगर आप काम कर रहे हो मार्केट में बहुत हेल्प कर जाएंगी, बहुत ज़्यादा। ये मान के चलिए कि अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा है कि डेली टाइम फ्रेम पर अगर हमें लेवल्स निकालने तो हम कैसे निकालें, या लोअर टाइम फ्रेम्स पर भी अगर हमें अपने लेवल्स देखने हैं, पॉइंट ऑफ एक्शंस देखने तो हम कहाँ से देखें। ये कुछ कैंडल्स होती हैं जहाँ से हम लोग शुरुआत कर सकते हैं, प्राइस एक्शंस को पढ़ने की शुरुआत कर सकते हैं। हालांकि बहुत शुरुआती स्टेप में ये सारी कैंडल्स क्लियर होती हैं।
हम कभी भी मतलब आप ये समझ लो, जितनी भी आपकी ट्रेडिशनल कैंडल्स हैं, bearish engulfing, tweezer top, hanging man, grave stone, shooting star और कई सारे चार्ट पैटर्न्स हैं, double bottom, double top, triple top, inverted, ascending triangle और सिमेट्रिकल ट्रायंगल, तरह तरह के एंगल्स, ये सारी चीज़ें पता है पढ़ने में बहुत अच्छी लगती हैं, बहुत अच्छे बहुत अच्छे से समझ में आएंगी। लेकिन जब लाइव मार्केट में आप इसका यूज़ करने जाओगे ना तो समझ में आता है कि ये सिर्फ पढ़ने के लिए ही अच्छी थी। जब हम एग्जीक्यूशन करने आते तो फिर वहाँ पर कुछ काम ही नहीं करता। इन पैटर्न्स की प्रैक्टिस करो, इन पैटर्न्स से अपने ट्रेड करने के लिए लेवल्स निकालो। हायर टाइम फ्रेम हो चाहे लोअर टाइम फ्रेम हो, इन पैटर्न्स को यूज़ करो। इसके लिए Volumes की कंफर्मेशंस लो, Volumes को पढ़ो, धीरे धीरे करके Volumes को जैसे आप पढ़ते चले जाओगे, जैसे उसके ऊपर की एनालिसिस होती चली जाएगी, आपके वॉल्यूम और प्राइस के कॉम्बिनेशंस और स्ट्रॉन्ग बैठेंगे। हम लोग कैंडल्स से कैंडल्स को मर्ज करते हुए चले जाएंगे, वॉल्यूम और प्राइस को मर्ज करते हुए चले जाएंगे। अब जैसे डेली टाइम फ्रेम है, क्योंकि हर एक कैंडल हर एक फॉर्मेशन के पीछे पूरी साइकोलॉजी काम करती है, तो चार्ट पर हमें सामने वाले trader की साइकोलॉजी समझ में आती है। अगर हम साइकोलॉजी समझ लेंगे तो हम ये प्रिडिक्ट कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट नहीं लेकिन कुछ हद तक प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि आगे के फिर मूवमेंट्स क्या हो सकते हैं। अब जैसे डेली टाइम फ्रेम है, डेली टाइम फ्रेम पर आपको एक ग्रीन कैंडल दिख, ग्रीन कैंडल बन जाने के बाद में एक रेड कैंडल दिख गई, लेकिन ये रेड कैंडल कैसी है, आपके ग्रीन कैंडल के ऊपर इसकी ओपनिंग होनी चाहिए और प्राइस आपका नीचे की तरफ आ जाए। ग्रीन कैंडल के ऊपर में क्लोजिंग हो, प्राइस अगर आपका फर्स्ट वाली कैंडल के नीचे की तरफ में क्लोजिंग भी कर देता तो ये चलेगा। ये एक फॉर्मेट बहुत स्ट्रॉन्ग फॉर्मेट होता है। इसमें होता क्या है कि फर्स्ट वाली कैंडल की वॉल्यूम ज़्यादा होगी और सेकंड वाली कैंडल की वॉल्यूम उससे कम होगी। लोज फॉर्म करते हैं। इसके जस्ट अपोजिट यहाँ पर आइए आप, फर्स्ट वाली कैंडल आपको ग्रीन रेड दिखेगी और सेकंड वाली जो कैंडल होती है इसकी ओपनिंग रेड वाली कैंडल के नीचे होनी चाहिए और प्राइस अप साइड की तरफ जाकर के क्लोजिंग करते हैं। बट Volumes के फॉर्मेट स्टिल वही रहेंगे जो कि हम लोगों ने फर्स्ट वाली फॉर्मेशन में देखे। यहाँ पर देखें कम वॉल्यूम है और इसके बाद में ज़्यादा वॉल्यूम। डेली टाइम फ्रेम के फॉर्मेट्स एक्चुअली ये हाइज एंड लोज ये होते हैं ज़रूरी पॉइंट जहाँ से हम लोग देख सकते हैं या जहाँ से हम लोग डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग्स को एक्चुअली पूरी फॉर्मेशन का जो हाईएस्ट हाई होता है और जो लोवेस्ट लो पॉइंट होता है, यहाँ से हम लोग अपनी रीडिंग्स को शुरू कर सकते हैं। यहाँ से देखिए सेम चीज़ यहाँ पर है, highest high and lowest low. लोग यहाँ पर देखिए तीन कैंडल्स की पूरी एक कॉम्बिनेशन होता है, जैसे कि रेड रेड ये कैंडल्स बनती चली आ रही हैं, इसके बाद में एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हो रही है और ये ग्रीन कैंडल क्या कर रही है, मार्केट को ऊपर की तरफ लेकर के जा रही है। ज़रूरी नहीं है कि ये रेड कैंडल बन गई और इसके बाद में सेकंड वाली रेड कैंडल की क्लोजिंग फर्स्ट वाली कैंडल के नीचे ही हो, ऐसा नहीं भी होता है ना। जैसे यहाँ पर देखिए ड्राइंग में क्या हुआ है, फर्स्ट वाली कैंडल के नीचे क्लोजिंग हुई है, नहीं भी होता है चलेगा। कंपलसरी क्या है, ज़रूरी क्या है कि फर्स्ट वाली कैंडल की वॉल्यूम ज़्यादा होनी चाहिए, सेकेंड वाली कैंडल की जो वॉल्यूम रहेगी वो कम होनी चाहिए और थर्ड वाली कैंडल की वॉल्यूम चाहे जो, इसलिए यहाँ पर हमने कोई Volumes फॉर्म ही नहीं कि बनाई ही नहीं, कम हो ज़्यादा हो चलेगा। बट फर्स्ट दोनों ही कैंडल का कलर सेम होना चाहिए और सेकंड जो आपकी थर्ड वाली कैंडल है इसका कलर जस्ट अपोजिट होना चाहिए। इस तरह से हम लोग इन छः कैंडल्स को यूज़ करते हैं, छः फॉर्मेट को यूज़ करते हैं। बहुत स्ट्रॉन्ग फॉर्मेट्स होते हैं ये। हम आपको हम आपको डेली टाइम फ्रेम पर कुछ फॉर्मेट्स के एग्जाम्पल दिखाते हैं। हम आपको डेली टाइम फ्रेम के, हम डेली टाइम फ्रेम पर जितनी भी फॉर्मेशन हमने यहाँ पर फॉर्म की है तीन, इन तीनों के एग्जाम्पल देंगे। एंड लोअर टाइम फ्रेम की जितनी फॉर्मेशन है इसकी प्रैक्टिस आप खुद से करोगे, खुद के चार्ट पर करोगे और लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करोगे। अगर इन फॉर्मेट को समझने में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, कुछ भी है, तो उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, उसका रिप्लाई आपको मिल जाएगा। वो चीज़ें हमसे पूछ लेना। लेकिन एक शुरुआती लेवल पर ये कैंडल्स आपको बहुत हेल्प कर जाएंगे, बहुत हेल्प करेंगे। अभी डेली टाइम फ्रेम की जो रीडिंग्स है ना, क्योंकि डेली टाइम फ्रेम इंपॉर्टेंट होता है, तो डेली टाइम फ्रेम के लिए जो फॉर्मेशन हमने बताई है ना, इसके अकॉर्डिंग हम लेवल्स मार्क करके और कुछ चार्ट पर हम रीडिंग करके दिखाएंगे, वैसे ही आप आगे की तरफ प्रैक्टिस करोगे। ये एसीसी का चार्ट है, अभी इस चार्ट के ऊपर हम लोग देखेंगे। पहले तो सारी मार्किंग्स रिमूव एंड यहाँ पर देखते हैं कहीं यहाँ आप देख रहे होगे अप साइड पर बिल्कुल जो स्विंग हमारा लगा हुआ है, जैसे ये दो रेड कैंडल फॉर्म हुई है, तो इन दो रेड कैंडल्स में लोज के नीचे क्लोजिंग्स हुई, दोनों सेम कलर की कैंडल बनी एंड यहाँ पर देखिए Volumes हमारी गिर रही है, मतलब कि जो सेलर्स हैं वो वीक हो रहे हैं। यहाँ पर ऐसा शो हो रहा है कि सेलर्स वीक हो रहे हैं। यहाँ पर देखिए एक ग्रीन कैंडल बन गई, इसकी वॉल्यूम से हमें मतलब नहीं, कम हो ज़्यादा मतलब नहीं है, बस इसका कलर ग्रीन होना चाहिए। हमें क्या करना है, हम जस्ट पूरी फॉर्मेशन का हम स्विंग मार्क कर लेते हैं। तो यहाँ पर स्विंग कौन सा है, अब जब मार्केट जैसे ही इस वाले लेवल को ब्रेक करेगी ना, आप देख लेना मूवमेंट कितने अच्छे आपको देखने को मिलेंगे। और इसके जस्ट अपोजिट सेम यही लेवल निकलेगा, अभी जो हमने निकाला था यही लेवल निकलेगा। यहाँ पर देखिए दो ग्रीन कैंडल बन गई इस जगह और इसके बाद में थर्ड कैंडल हमारी रेड। यहाँ पर देखने वाली बात क्या है कि जो Volumes हैं ये भी नीचे की तरफ जा रही हैं और थर्ड वाली Volumes हमें मतलब नहीं। तो swing highs and swing lows हमें क्लियर समझ में आ गया ना यहाँ से कि देखिए सेम एरिया वन टू थ्री, यहाँ पर ये पॉइंट हमारा स्विंग बन रहा है। आगे अगर हम कोई लेवल अपना ड्रॉ कर रहे हैं तो फ्यूचर में प्राइस यहाँ से आपका पॉइंट ऑफ एक्शन ले सकता है, यानी कि इस एक जगह से आपके सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस ले सकता है जो लेवल हम ड्रॉ कर रहे हैं। फ्यूचर में ले सकता है तो ये भी तो हो सकता है कि अगर फ्यूचर में लेगा तो फिर पास्ट में भी तो लिया हुआ ही होगा यहाँ से, कहीं ना कहीं तो इसके आइडेंटिफिकेशन आपको मिलेंगे कि पास्ट में भी प्राइस ने उसी जगह पर आपको सपोर्ट्स दिए होंगे। तो देखिए हमने क्या किया, सिर्फ अपनी फॉर्मेशन को मार्क किया, जो फॉर्मेशन अभी हमने आपको बताई, एंड इसी जगह पर देखिए प्राइस ने कितनी ही बार, कितनी बार मोमेंटम दिखाया इस एक जगह पर। सिंगल लाइन ड्रॉ की है, कोई यहाँ पर इंडिकेटर नहीं है, कोई शॉर्टकट नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ सिंपल सी एक हॉरिजॉन्टल लाइन आपने ड्रॉ कर दी। कितना प्यारा ट्रेड यहाँ पर मिला। किसी भी स्टॉक में आप सेम फॉर्मेट्स को देखो, डेली टाइम फ्रेम पर लेवल मार्क कर लो और इस जगह पर मैं ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करने के बाद में एंट्री की कंफर्मेशंस लेना और ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। रिजल्ट आप देख लेना कितने प्यारे रिजल्ट्स निकल के आएंगे। और ये भी सिर्फ एक फॉर्मेशन हमने बताई है, इसके अलावा अभी दूसरी फॉर्मेशन में चलते हैं। यहाँ पर देखिए क्या हमने बताया था, फर्स्ट कैंडल आपकी ग्रीन कैंडल होनी चाहिए और सेकंड कैंडल रेड होनी चाहिए। First candle green, second candle red, first candle green, second candle red. Second वाली कैंडल की ओपनिंग एक गैप अप ओपनिंग होगी और प्राइस वापस से आपकी रेंज के अंदर की तरफ आकर के क्लोज हो जाएगा।
यहाँ पर Volumes गिरते हुए क्रम में होनी चाहिए। सेम फॉर्मेट आपने देखे। अब यहाँ पर आपको मार्क क्या करना है, highest high and lowest low point. ये होगा आपका पॉइंट ऑफ एक्शन। यहाँ पर हमने सिर्फ दो पॉइंट्स मार्क किए, highest high and lowest low. दो पॉइंट्स अभी हमने मार्क नहीं किए हैं, जिसमें से है ये हमारी ग्रीन वाली कैंडल का हाई एंड ग्रीन वाली कैंडल का लो पॉइंट। इन चारों ही पॉइंट्स पर ट्रेड एग्जीक्यूट किए जाते हैं एंड चारों ही पॉइंट्स ट्रेडेबल होते हैं। लेकिन अभी के लिए आप ये मान करके चलो कि आप सिर्फ दो पॉइंट्स पर ही फोकस करना, क्योंकि च-, first highest high and lowest low को, अ, ट्रेड करने के मेथड्स दूसरे होंगे। बाद में ये वाले जो पॉइंट्स होंगे, जो ग्रीन वाली कैंडल, सिर्फ ग्रीन वाली कैंडल आप मत देखो, यहाँ पर हो सकता था कि जो ये ग्रीन वाली कैंडल है इसका लो नीचे की तरफ हो, जो ये ग्रीन वाली कैंडल है ये सबसे बड़ा लो लगा देती है। तो हम लोग क्या करते हैं ना, ये वाला लो मार्क करते हैं और रेड वाली कैंडल का हाई मार्क कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर है क्या, हाईएस्ट हाई लगाया, रेड ग्रीन वाली, अ, रेड वाली कैंडल है और लोएस्ट लो भी फर्स्ट आपकी सेकंड वाली कैंडल नहीं लगा दिया, तो ये हमने मार्क कर लिया। हम कहना क्या चाह रहे हैं कि जो highest high and lowest low वो तो हम मार्क ही कर लेंगे, लेकिन ये मार्क करने के बाद में दोनों, अ, दोनों कैंडल्स में से दो पॉइंट्स आपके बच जाते हैं, एक होती ये वाली और एक ये वाला पॉइंट, दो पॉइंट्स बचेंगे। तो इन दो पॉइंट्स को ट्रेड करने का तरीका दूसरा होगा। अभी जो आप देखना कि highest high and lowest low को मार्क करने के बाद में जहां पर भी आपको ट्रेड करने का मौका मिले वहीं पर ट्रेड करोगे। अडानी पोर्ट ने देखिए आज हमारे लेवल को ब्रेक किया ना नीचे की तरफ, यहाँ पर ऐसा नहीं होगा कि प्राइस आपका वो यहाँ पर रुकेगा, आपको प्रॉपर कंफर्मेशंस देगा। इसके बाद में आप पूरा, अ, पेशेंस के साथ आप वेट करो, यहाँ पर प्रॉपर कंफर्मेशंस मिलेगा, आप ट्रेड कर सकते हो। देखिए यहाँ पर देखिए हाई नीचे की तरफ हाई मार्केट लो, और यहाँ पर प्राइस ने प्रॉपर यहाँ पर कंफर्मेशंस दिए। अब हम लोग क्या कर सकते हैं ना, इसी जगह पर अपनी एंट्रीज लेने के बाद में स्विंग पर अपने स्टॉप लॉस लगा दो और आप ट्रेड करो। ये कुछ तरीके होते हैं, जैसे कि डेली टाइम फ्रेम पर होंगे, अभी लोअर टाइम फ्रेम पर तो हमने आपको बताया ही नहीं। लोअर टाइम फ्रेम के जो फॉर्मेट्स जितने भी हमने बताए हैं ना आपको, उन फॉर्मेट्स की प्रैक्टिस कर डालो। तो I hope कि जो भी चीज़ हमने आज के दिन आपको बताई है वो समझ में आई होगी, आपको कुछ ना कुछ उससे बेनिफिट हुआ होगा। और अगर कुछ आपने वीडियो से सीखा तो एक फेवर आप कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks and we will meet again.